भक्ति सेवा में गतिविधियां एक आवश्यक विषय। वाणीपीडिया से भौतिक प्रकृति के जादू के तहत एक बंधात्मा यह नहीं समझ सकती है कि व्यक्तिगत इंद्रिय तृप्ति के लिए किया गया कार्य दोषपूर्ण है, मोह, असीमित चिंता और दुख का कारण। कृष्ण और भक्ति सेवा में गतिविधियों की ओर अपना थोड़ा सा भी ध्यान हटाने से व्यक्ति तुरंत विपत्ति और विलाप से मुक्त जीवन प्राप्त करने में सक्षम हो जाता है। इन गतिविधियों में ईमानदारी से प्रेम पूर्वक संलग्न होना इतना शक्तिशाली है कि व्यक्ति निसंदेह प्रबुद्ध हो जाता है। प्रत्येक जीवित प्राणी का ईश्वर के साथ एक विस्मृत व्यक्तिगत संबंध है। वह संबंध भक्ति गतिविधियों, कृष्ण भावनामृत की प्रक्रिया के माध्यम से प्रकट होता है। इसे ध्यान में रखते हुए दान की सर्वोच्च पूर्णता लोगों को पारलौकिक ज्ञान देकर और उन्हें भक्ति सेवा में गतिविधियों में संलग्न करके भौतिक अस्तित्व की विफलताओं और चिंताओं से मुक्ति दिलाना है। ज्ञान और सेवा का ऐसा वितरण अतुलनीय है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की एक व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि भक्ति सेवा श्रेणी में वाणी कोट्स गतिविधियों में देखा गया है। निम्नलिखित दस उदाहरणों में उनकी पुस्तकों से एक परिचय नीचे दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों के उदाहरण एक शुद्ध भक्त जो भक्ति सेवा की गतिविधियों से जुड़ा हुआ है और जो हमेशा मेरे चरण कमलों की सेवा में संलग्न रहता है, कभी भी मेरे साथ एक होने की इच्छा नहीं रखता। ऐसा भक्त जो बिना किसी हिचकिचाहट के लगा रहता है, हमेशा मेरी लीलाओं और गतिविधियों का गुणगान करता है। श्रीमद् भागवतम तीन दशमलव दो पाँच चौंतीस। एक शुद्ध भक्त अपने परिवार के प्रति स्नेह के सीमित बंधनों को तोड़ देता है और सभी भूली हुई आत्माओं के लिए अपनी भक्ति सेवा की गतिविधियों को विस्तृत करता है। विशिष्ट उदाहरण छह गोस्वामियों का समूह है, जिन्होंने भगवान चैतन्य के मार्ग का अनुसरण किया। वे सभी उच्च जातियों के सबसे प्रबुद्ध और सुसंस्कृत धनी परिवारों के थे, लेकिन आबादी के बड़े पैमाने के लाभ के लिए उन्होंने अपने आरामदायक घरों को छोड़ दिया और भिक्षुक बन गए। श्रीमद् भागवत एक दशमलव आठ इकतालीस। एक भक्त जो वास्तव में कृष्ण भावनामृत में उन्नत है, जो निरंतर भक्ति सेवा में लगा रहता है, उसे स्वयं को प्रकट नहीं करना चाहिए, भले ही उसने पूर्णता प्राप्त कर ली हो। विचार यह है कि जब तक उसका भौतिक शरीर है, उसे सदैव एक नवदीक्षित भक्त के रूप में कार्य करते रहना चाहिए। नियामक सिद्धांतों के तहत आध्यात्मिक सेवा में गतिविधियों का पालन शुद्ध भक्त को भी करना चाहिए। भक्ति अमृत अध्याय सोलह। एक बुद्धिमान व्यक्ति को सकारात्मक कर्मों की इच्छा से बचना चाहिए, क्योंकि ऐसे प्रयासों से व्यक्ति जीवन के अंतिम लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकता है। यदि कोई सकाम परिणामों की इच्छा के बिना कार्य करता है, दूसरे शब्दों में, यदि कोई भक्ति गतिविधियों में संलग्न होता है तो वह दयनीय परिस्थितियों से मुक्ति के साथ जीवन के उच्चतम लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है। इसे ध्यान में रखते हुए व्यक्ति को भौतिक इच्छाओं से दूर रहना चाहिए। श्रीमद् भागवतम छह दशमलव एक छह उनसठ। यदि कोई भगवान के परम व्यक्तित्व को वास्तव में जानना चाहता है तो उसे भक्ति सेवा की गतिविधियों को अपनाना चाहिए।
इन गतिविधियों को सत्व या शुद्ध सत्व कहा जाता है। भौतिक दुनिया में अच्छाई के कार्य, जो एक शुद्ध ब्राह्मण के लक्षण हैं, की सराहना की जाती है। लेकिन भक्ति सेवा के कार्य शुद्ध सत्व हैं, दूसरे शब्दों में वे दिव्य मंच पर हैं। केवल भक्ति सेवा से ही कोई सर्वोच्च को समझ सकता है। श्रीमद् भागवतम आठ दशमलव तीन ग्यारह अस्तित्व की अपनी शुद्ध अवस्था में वे भक्त भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व कृष्ण की भक्ति सेवा में अपनी गतिविधियों को शामिल करने के लिए है। इसलिए वह अपने आप को कृष्ण भावनामृत की गतिविधियों में संलग्न करता है और भौतिक इंद्रियों की गतिविधियों से स्वाभाविक रूप से अनासक्त हो जाता है, जो सभी परिस्थितिजन्य और अस्थायी हैं। वह जानता है कि उसके जीवन की भौतिक स्थिति भगवान के सर्वोच्च नियंत्रण में है। फलस्वरूप वह सभी प्रकार की भौतिक प्रतिक्रियाओं से विचलित नहीं होता, जिसे वह भगवान की दया मानता है। bhagavad gita तीन दशमलव दो आठ। यह प्रश्न किया जा सकता है कि जो व्यक्ति भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन करता है, उसके लिए भक्ति सेवा में दीक्षा या आगे की आध्यात्मिक गतिविधियों की आवश्यकता क्यों है? इसका उत्तर यह है कि हालांकि यह सही है कि जो पूरी तरह से पवित्र नाम के जप में संलग्न है, उसे दीक्षा की प्रक्रिया पर निर्भर होने की आवश्यकता नहीं है। आमतौर पर एक भक्त अपने पिछले जीवन से भौतिक संदूषण के कारण कई घृणित भौतिक आदतों का आदी होता है। इन सभी संदूषणों से शीघ्र राहत पाने के लिए यह आवश्यक है कि व्यक्ति मंदिर में भगवान की पूजा में संलग्न हो। चैतन्य चरितामृत आदि लीला सात दशमलव सात छह योग के नास्तिक रहस्यवादी साधक इस पूर्ण ज्ञान को नहीं समझ सकते। पूर्ण कृष्ण भावनामृत में भक्ति सेवा की व्यावहारिक गतिविधियों में संलग्न व्यक्ति ही पूर्ण समाधि में लीन हो सकते हैं। उनके लिए संपूर्ण ब्रह्मांडीय अभिव्यक्ति और उसके कारण के वास्तविक तथ्य को देखना और समझना संभव है। यहाँ यह स्पष्ट रूप से कहा गया है कि यह उस व्यक्ति के लिए समझना संभव नहीं है जिसने पूर्ण विश्वास के साथ भक्ति सेवा विकसित नहीं की है। श्रीमद् भागवतम तीन दशमलव तीन दो तीस। भगवान की भक्ति सेवा में सेवा गतिविधियों के नौ सिद्धांत शामिल हैं और वे हैं: एक श्रवण, दो जप, तीन स्मरण, चार चरण कमलों की सेवा, पाँच पूजा, छह प्रार्थना, सात आदेशों को क्रियान्वित करना, आठ भ्रातृत्व करना और नौ पूरी तरह समर्पण करना। उनमें से कोई एक या सभी वांछित परिणाम देने के लिए समान रूप से सक्षम है, लेकिन उन्हें भगवान के एक विशेषज्ञ भक्त के मार्गदर्शन में लगातार अभ्यास करने की आवश्यकता है। श्रीमद् भागवतम एक दशमलव नौ तैंतालीस। जो लोग भक्ति सेवा में शुभ कार्यों में लगे हुए हैं वे निश्चित रूप से समझते हैं कि सभी गतिविधियों के परम भोक्ता या लाभार्थी भगवान के परम व्यक्तित्व हैं। इस प्रकार जब कोई कार्य करता है तो वे भगवान के परम व्यक्तित्व को परिणाम प्रदान करता है और जीवन हमेशा भगवान के विषय में लगा रहता है। भले ही ऐसा व्यक्ति पारिवारिक जीवन में भाग ले रहा हो, लेकिन वे अपने कार्यों के परिणामों से प्रभावित नहीं होता है। श्रीमद् भागवतम चार दशमलव तीन शून्य उन्नीस।